हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में, और इसमें आप लोगों ने लास्ट क्लास में देखा होगा कि हम लोगों ने चट्टान के बारे में बात की थी और काफ़ी विस्तार से हम लोगों ने चर्चा की थी। आज की इस क्लास में हम लोग अपरदन के बारे में बात करेंगे, जो अपरदन के कारक हैं, अभिकर्ता हैं और जो अपरदन से स्थलाकृतियां बनती हैं उनके बारे में भी हम लोग जानेंगे। और याद रखिए, ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस, ias और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं और बहुत ही विस्तार से हम लोग कवर कर रहे हैं। और आप में से बहुत सारे लोगों के सवाल भी रहते हैं कि ये क्लास हमारे एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। तो एक बात आप लोग क्लियर याद रखिएगा, अगर आपके आपके एग्जाम में भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ज़रूर इन क्लासों को आप लोग देखिए और पढ़िए। और कोई आपका सवाल रहता है, मेरे लिए सुझाव रहता है, तो नीचे आप लोग भेज सकते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों के दिमाग में यही सवाल आता है कि ये अपरदन होता क्या है, और मुझे लगता है कि आप सभी ने अपरदन को होते हुए भी देखा होगा, अपने आसपास इस तरह की घटनाएं देखी होंगी। तो अपरदन वह प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें चट्टानों का विखंडन और परिणाम स्वरूप निकले ढीले पदार्थों का जल, पवन इत्यादि प्रक्रमों द्वारा स्थानांतरण हो जाता है, एक जगह से हट जाते हैं। और अपरदन के प्रक्रमों में वायु, जल, हिमनद, सागरीय लहरें भी हो सकती हैं इनके कारक। एक आप लोग नदी नाले तो देखे होंगे आपने सभी ने, बरसात के टाइम में आप लोगों ने देखा होगा। आपने देखा होगा कि एक समतल भूमि रहती है, इस तरह से आप देखेंगे खेत आप लोगों को कहीं भी देखने को मिल जाएंगे। उसमें पानी बहते बहते आप देखते होंगे कि मिट्टी हटती रहती है, हटती रहती है और गहरी गहरी नालियां बन जाती हैं। इसी को आप लोग अपरदन कहते हैं। क्या कहते हैं? अपरदन कहते हैं। जो मिट्टी हट जाती है ना, इसी को अपरदन कहते हैं। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और बहता हुआ जल भी आप देखते हैं कि मिट्टी को हटाने का काम करता है, नदियां भी करती हैं। भूमिगत जल से भी कभी कभी आप देखते हैं कि अंडरग्राउंड वाटर होता है ना, उससे भी अपरदन के अभिकर्ता में जुड़ जाता है। हिमानियां होती हैं, हिमनद होते हैं, यानी कि जो ग्लेशियर होते हैं वो भी अपरदन का काम करते हैं। पवनें, हवाएं, अब आप देखिए कोई चट्टान खड़ी हुई है और आप देखेंगे बार बार उस पर कोई आप देख रहे हैं कि हवा चल रही है, पवन चल रही है, टकरा रही है, और आप देखते होंगे कि जो मुलायम भाग होगा ना उसका, वो हटता जाएगा, हटता जाएगा। और ये आप देखिए ये चट्टान एक तरह से आप देखेंगे पठार कोई आकृति बनी हुई है, इस पर अगर पानी गिरेगा तब भी तो आप देखेंगे कि एक समय के बाद इसमें से जो ढीली ढाली जगह हो जाएगी वो वहां से मिट्टी हटती रहेगी। और समुद्र, समुद्री लहरें, आप देखिए समुद्र से जो लहरें उठती हैं जमीन स्थल आकृति की ओर आती हैं और उससे आप देखते हैं फिर वो बहा कर ले जाती हैं, तो वो भी अपरदन का काम करती हैं। और इस तरह की आकृतियां आप लोगों को पृथ्वी पर कई जगह देखने को मिल जाएंगे।
और मध्य प्रदेश में आप लोग मुरैना, आप लोगों ने सुना होगा, मुरैना, भिंड मुरैना, यहाँ सबसे ज्यादा अपरदन होता है जो चंबल नदी है ना, और उसके कारण आप देखते होंगे कि बड़ी बड़ी नालिका बन जाती हैं, बीहड़ बन जाते हैं और वहां डाकू निवास करते हैं, उन्हें डाकुओं की शरणस्थली भी कहा जाता है। चलिए तो इस पे भी हम लोग बात कर लेते हैं। अब जो किताबी परिभाषा है, किताब में जो ज्ञान है, उन्हें भी देख लेते हैं। और एक बात याद रखिए, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में सभी क्लासें मिल जाएंगी, तो वहां जाकर आप लोग देख लीजिएगा, चाहे वो प्रीलिम्स की आपकी इतिहास की हो, पॉलिटी की हो, भूगोल की हो, इकोनॉमी की हो, विज्ञान की हो, सभी क्लासें आपको वहां मिलती रहेंगी। तो प्रवाह, प्रवाहित जल यानी कि नदी की बात हो रही है, बहने वाले जल की बात हो रही है। तो इसमें आप देखेंगे कि प्रवाहित जल अपरदन का सामान अभिकर्ता है और जल के अपरदन चक्र को डेविस ने सामान अपरदन चक्र की संज्ञा दी है। और ये तो नॉर्मल सी पद्धति है, नॉर्मल सी प्रक्रिया है। आप देखते होंगे कि थोड़ा भी पानी बरसता है ना, आप देखते हैं कि गड्ढे होने लगते हैं, मट्टी बहने लगती है ऊपर की जो मुलायम मट्टी रहती है। नदी धरातल पर बहने वाली वह जल धारा है जिसका उद्गम किसी स्रोत, हिमानी क्रोत अथवा धरातल पर एकत्रित वर्षा के जल से होती है और जल गुरुत्व से प्रेरित होकर एक चादर, तत्पश्चात एक लंबी नाली, धीरे धीरे नाली बड़ी अवनालिका और अवनालिका एक नदी का और कई नदिकाओं के मिलने से एक नदी उत्पन्न होती है। एक समय आप लोग देखते होंगे कि एक नाला हुआ करता था, छोटी सी नाली हुआ करती थी, फिर आप देखेंगे समय समय पर देखते देखते वो बड़ा नाला बन जाता है। एक समय आप देखते हैं वहां से एक नदी बहने लगती है। तो उसी तरह बात हो रही है, जब छोटी छोटी नदियां, छोटी नदियां बड़ी नदी में मिल जाती हैं तो वह किसी बड़ी नदी की सहायक कहलाती हैं। आप लोग कहते रहते हैं ना कि इस नदी की ये सहायक नदी है, यानी कि मुख्य नदी में जो सहायक नदियां मिल रही हैं, छोटी नदियां मिल रही हैं, उन्हीं को सहायक नदी कहते हैं। सहायक और प्रमुख नदी मिलकर किसी भी क्षेत्र के जल को प्रवाहित करती हैं और यह क्षेत्र इस नदी का अपवाह क्षेत्र के जल कहलाता है और यही उस सब, उस नदी का कार्य क्षेत्र भी होता है। अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली का अभिप्राय, अभिप्राय एक नदी और उसके, उसकी सहायक धाराओं द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था से होता है। और आप देखेंगे कि अपवाह तंत्र में नदियों की स्थिति, संख्या, प्रवाह मार्ग और दिशा का प्रभाव पड़ता है, जैसे भूमि का ढाल, संरचनात्मक नियंत्रण, शैलों का स्वभाव, तत्कालिक पटल विरूपण, जलधाराओं के पर्याप्त पर्याव-, पर्याप्त वर्षा के जल की प्राप्ति और अपवाह क्षेत्र का भूगार्मिक इतिहास। इन तत्वों के आधार पर आप देखेंगे ये द्रमाकृतिक या फिर आप देखें वृक्षाकार आकृति, आयताकार प्रतिरूप, जालीनुमा, वलयाकार, चटकीय एवं आप देखें हुकनुमा प्रतिरूप बनता है।
और आप देखेंगे कि अभिकेंद्रीय अथवा आंतरिक अपवाह प्रतिरूप, अपकेंद्रीय या आर्य प्रतिरूप, समानांतर प्रतिरूप, अनिश्चित अनिश्चित अपवाह, आता, आंतरायिक अपवाह, भूमिगत अपवाह, पूर्ववर्ती अपवाह और अध्यारोपित अपवाह, ये आप लोगों को आदि आकृतियां बनती हैं अपरदन के कारण। और एक काम आप लोग यहाँ करिएगा जरूर कि आप लोगों से हमेशा बोलता हूँ कि आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी करने से पहले ही कम से कम NCERT को दो से तीन बार पढ़ लीजिएगा। अगर आप लोगों ने NCERT किताबें पढ़ी होंगी तो यहाँ आप लोगों को बेहतर भूगोल समझ में आ रही होगी। नदी अपवाह तंत्र की अगर हम लोग बात करें, रिवर ड्रेनेज, तो नदियों की स्थिति, संख्या, संख्या, प्रवाह और मार्ग, और आप देखेंगे कि दिशा से प्रवाहित होती हैं। अपवाह तंत्र के प्रकार देखें तो इसमें आप देखेंगे कि वृक्षाकार प्रतिरूप हो गया, आयताकार प्रतिरूप हो गया, जालीनुमा प्रतिरूप हो गया, और ऊपर आप देखेंगे कि आपको देखने को मिलेगा वलयाकार प्रतिरूप जो आप लोगों ने देख भी लिया है, कटकीय हुकुनुमा प्रतिरूप, अभिकेंद्रीय प्रतिरूप, आर्य या अपकेंद्रीय प्रतिरूप, और आप देखें समानांतर प्रतिरूप, अनिश्चित प्रतिरूप, आंतरायिक प्रतिरूप, भूमिगत अपवाह, पूर्ववर्ती अपवाह, अध्यारोपित अपवाह, ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और इसमें अगर हम लोग वृक्षाकार प्रतिरूप की बात करें तो अपवाह तंत्र एक वृक्ष के तने के समान समान क्रमवर्ती धाराओं के योग से बनता है, जिसमें अनेक शाखाएं निकलती हैं। कहने का मतलब है कि आप देखेंगे अपरदन के द्वारा, अपवाह तंत्र के द्वारा एक वृक्ष के तने के समान आप देखेंगे एक तरह से बन जाता है, उसी को आप लोग वृक्षाकार प्रतिरूप कहते हैं, उसका रूप बन रहा है। ठीक है, आयताकार प्रतिरूप की बात करें तो आयताकार विवरों, संधियों और भ्रंशों वाले क्षेत्रों में बनते हैं। इनमें इसमें मुख्य नदी से शाखाएं एवं प्रशाखाएं समकोण पर बनती है। जालीनुमा प्रतिरूप कोमल और कठोर शैलों की भिन्न संरचना संरचना वाले क्षेत्रों में विकसित होता है और इसमें सभी धाराएं धरातलीय ढाल का अनुसरण करती हैं। फिर आप देखेंगे वलयाकार प्रतिरूपण भ्रंशोत अथवा गुंबदाकार पर्वतीय क्षेत्र में कोमल एवं कठोर संरचना वाली शैलों पर विकसित होते हैं। ये आप देखें कटकीय प्रतिरूप या सरिता अपहरण वाले क्षेत्रों में विकसित होते हैं। अभिकेंद्रीय प्रतिरूप जब आसपास उच्च भूमि और मध्य में कोई झील या सागर स्थित होता है तो नदियां उच्च भूमि से बहकर झील या सागर में मिलती हैं, तो यह प्रतिरूप बनाते हैं, बनता है, उसी को लोग आप लोग आप अभिकेंद्रीय प्रतिरूप कहते हैं। क्या? अभिकेंद्रीय प्रतिरूप कहते हैं। अपकेंद्रीय प्रतिरूप तो जब धरातल का मध्य भाग ऊंचा और चारों ओर निम्न भूमि स्थल हो तो यह प्रतिरूप आप लोगों को देखने को जो बनता है, इसे अपकेंद्रीय प्रतिरूप कहते हैं। समानांतर प्रतिरूप तो यह प्रतिरूप किसी बेहद लंबा लंबाकार पर्वत श्रेणी में विकसित होता है, जब दोनों दोनों और समानांतर क्रम से अधिक नदियां प्रवाहित होती हैं। अनिश्चित प्रतिरूप, जब किसी क्षेत्र में प्रमुख व उसकी सहायक अथवा तथा उपसहायक नदियां परस्पर इतनी गुत्थी हुई होती हैं कि उनके प्रवाह मार्ग निश्चित करना कठिन होता है, तो इसे आप लोग क्या कहते हैं? अनिश्चित प्रतिरूप कहते हैं। ठीक है। और अंतरायिक प्रतिरूप यह शुष्क एवं अर्धशुष्क मरुस्थलीय भागों में आकस्मिक वर्षा के फलस्वरूप धरातल पर बाढ़ की भांति जल प्रवाहित होने लगता है, तो इससे बनता है आपका अंतरायिक प्रतिरूप। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और फिर आप देखेंगे भूमि भूमिगत प्रतिरूप, तो चूना पत्थर, चाक चाक, डोलोमाइट आदि घुलनशील शैलों के क्षेत्र में धरातलीय जल रिसकर भूमि होकर भूमिगत होकर विशिष्ट स्थलाकृतियां उत्पन्न करता है, तो इस प्रकार के आप लोग जो आकृति होती है उसे आप लोग भूमिगत प्रतिरूप कहते हैं। पूर्ववर्ती अपवाह या स्थलखंड के उत्थान से पहले ही विकसित होने वाला अपवाह तंत्र होता है, जिस पर आक्षेप का प्रभाव नहीं पड़ता है। फिर आप देखिए अध्यारोपित अपवाह, पहले नदी ऊपरी शैलों की संरचना के अनुसार तत् तत्चातु निम्न काटन द्वारा अपनी घाटी का पुनः विस्तार और विकास निचली भिन्नक शैलों पर भी करती है, और इस प्रकार ऊपरी संरचना वाली घाटी निचली संरचना वाली शैलों पर आरोपित हो जाती है, तो इस प्रकार का अपवाह बनता है अध्यारोपित अपवाह। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और नदी द्वारा जो अपरदन का कार्य होता है इसे भी देख लीजिए, इसे भी जान लीजिए, इसके बारे में भी। तो आप देखेंगे कि नदी का प्रमुख कार्य अपरदन, परिवहन और निक्षेप है। यानी कि कहने का मतलब ये है, आप देखिए एक नदी बह रही है, यहां से कुछ ले रही है, अपरदन कर रही है, और ये आप देखेंगे कि मान लीजिए यहां से मिट्टी उठा रही है और ये परिवहन पानी के द्वारा ये ले जा रही है, और एक जगह ऐसा भी आएगा कि वहां इस मिट्टी को छोड़ देगी, निक्षेप कर देगी, तो उसी की बात हो रही है। नदी को उसके उद्गम से मुहाने तक तीन भागों में बांटा जा सकता है। सबसे पहले आप देखेंगे ऊपरी भाग, जहां कटाव अथवा अपरदन अधिक होता है, इसे पर्वतीय अथवा या फिर युवावस्था कहते हैं, और इस स्थिति में भूमि का ढाल तेजी तेज होता है। युवावस्था यानी कि आप सभी जानते हैं, जब आप युवा होते हैं तो बड़ा जोश होता है, और जोश होता है तो आप मिट्टी को काट देंगे। ठीक है, फिर मध्य भाग, इस स्थिति में नदी का मुख्य कार्य बहाव परिवहन होता है या नदी की पूर्णावस्था होती है। इस भाग में तीव्र ढाल न होने के कारण बहाव कम हो जाता है। अब बुढ़ापा शुरू हो रहा है, आप लोग पूर्णावस्था में जा रहे हैं। फिर आप देखेंगे निचला भाग, तो यहाँ नदी का मुख्य कार्य जमाव होता है या नदी की वृद्धावस्था होती है, क्योंकि ढाल कम होने के कारण नदी द्वारा लाया गया सारा पदार्थ नदी के मुहाने पर डेल्टा के रूप में जमा किया जाता है। कहने का सीधा सा एक और उदाहरण दे देता हूं। मान लीजिए आप लोग क्या कर रहे हैं, आप कहीं से पत्थर इकट्ठे कर रहे हैं, तो युवा अवस्था में आप लोग बहुत सारे पत्थर उठा के ले आते होंगे ले आते होंगे। फिर आप देखते हैं कि पूर्णावस्था आती है तो आपकी वो पत्थर लाने की गति धीमी हो जाएगी। फिर आप देखते हैं कि एक समय ऐसा आ जाएगा कि जहां वो पत्थर रखने होंगे वहीं रख देंगे, फिर आप लोग बूढ़े हो जाएंगे, बुढ़ापा आ जाएगा। तो इसी तरह से आप लोगों को नदियों में भी देखने को मिलेंगे। बस उदाहरण कोई भी लीजिए, आप लोगों को समझ में आना चाहिए। नदी द्वारा अपरदन कार्य की चार विधियां हैं। एक तो आप देखें संक्षारण क्रिया या घोलकरण, इस क्रिया में जल के संपर्क में आने वाली सेलों के घुलनशील खनिज पृथक हो जाते हैं और बहुत सारी आप देखते हैं कि खनिज होते हैं, जो सेल होती हैं वो घुल जाती हैं। फिर आप देखेंगे अपकर्षण, तो इस प्रक्रिया द्वारा नदी के जल के साथ बहता हुआ पदार्थ उसके तल और पार्श्वों को खुरचकर चिकना करता है। और फिर आप देखेंगे सन, सन्निघर्षण, इस क्रिया के अंतर्गत नदी के साथ प्रवाहित प्रवाह प्रवाह सेल परस्पर रगड़ खाकर छींट हो जाते हैं। फिर आप देखेंगे जल गति क्रिया, इस क्रिया में नदी का जल किसी सामग्री के बिना ही यांत्रिक विधि द्वारा सेल कणों को ढीला कर देता है। एक समय पर आप देखें बहता जाएगा, बहता रहेगा, वो ढीली ढाली हो ही जाती है और फिर आप देखते हैं कि अपरदन होना शुरू हो जाता है। तो नदियां बहुत खतरनाक होती हैं, पहाड़ों को काट देती हैं, आप सभी लोगों को ये मालूम होना चाहिए। और आप देखें कि वही हाल है, समाज जैसा हाल है नदियों का, कि आप देखें कि अब आपसे आप अगर ऊंचे उठ रहे होंगे तो आपके जो पड़ोसी होंगे वो जलते होंगे और आपको अपने बराबरी लाने की हर संभव कोशिश करते हैं। तो पानी का भी यही है, नदियों का भी यही है, वो तब तक अपरदन करती रहती हैं जब तक कि बराबर नहीं कर देती हैं, ठीक है। और फिर आप देखेंगे अपरदन द्वारा निर्मित भू आकृतियां हो गई, इन्हें भी देख लीजिए, भू आकृतियों से क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कई बार। अपरदन द्वारा निर्मित भू आकृतियों में नदी द्वारा निर्मित भी आकार की घाटियां मुख्य हैं। ये पूछ लेता है कई बार कि भी आकार की घाटियां किसके द्वारा अपरदित होती हैं, नदियों के द्वारा अपरदन के कारण बनती हैं। इसमें नदी द्वारा पार्श्विक अपरदन की दर से ऊर्ध्वाधर अपरदन अधिक होकर घाटी का ढाल निरंतर गहता होता रहता है और इसके अंतर्गत जल गति क्रिया, तली का अपघर्षण, जल गतिकाओं द्वारा छेदन, घुलीकरण, अपक्षय क्रम सहयोग देते हैं और नदी के मार्ग का ढाल, शैल संरचना, जल एवं जलोढ़क की मात्रा भी घाटी के गहराई में विकसित होने के नियंत्रक कारक हैं और इससे भी आकार की घाटी कहते हैं। एक तरह से क्या कहते हैं, भी आकार की घाटी आप लोगों को देखने को मिलती है इससे। और भी घाटी आकार को कंदरा या गार्ज भी कहते हैं। और निम्न कटाव द्वारा यह गहरा गहरी हो, होती जाती है और यह नदी युवावस्था का कार्य है। और सिंधु, सतलज, संयुक्त राज्य अमेरिका की Grand Canyon, Zion Canyon, Chili Canyon, क्रमशः कोलोरेडो स्नेक, येलो स्टोन नदियों द्वारा निर्मित प्रमुख कैनियन ये आप देखेंगे कि है। ये भी आकार की घाटी आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। देखिए आप लोगों को भी आकार की घाटी भी दिखाई दे रही होगी। ये जल गर्तिका है नदी तल और जल प्रवाह, जलप्रपात आप लोग पढ़ते हैं ना, ऊपर से जल गिरता है। भेड़ा घाट आप लोगों ने सुना होगा, मध्य प्रदेश में धुआंधार सुना होगा। शीर्ष अपरदन द्वारा दूसरी नदी का अपहरण, ये आप देखिए जलोढ़ पंख ये आकृतियां भी अपरदन के कारण बनती हैं। पार्श्व अपरदन से घाटी का विकास, डेल्टा का निर्माण आप लोग देखते हैं, नदियों के मुहाने पर डेल्टा भी आप लोगों को देखने को मिलता है। बाढ़ मैदान, गोखुर झील, ये आप देखें खुर की तरह झील हो जाती है ना, उसमें पानी भर जाता है, उसी को गोखुर झील। सागटिक संदर्भ, ये नदी द्वीप, नदियां हो गई, नदी के प्रमुख कारण उनकी बनी प्रमुख स्थल आकृतियां हो गई, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये ऊपरी भाग, ये मध्य भाग, एक निचला भाग आप लोगों को दिखाई दे रहा है, तो इसके बारे में भी आप लोगों को पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। इन आकृतियों को भी क्या करना चाहिए, समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए और देखना भी चाहिए कि नहीं देखना चाहिए आप लोगों को, बताइए। तो ऊपरी में देखें तो महाकन महा क्या ऊपरी में अगर आप लोग देखें तो देखिए ये आप लोगों को चित्र दिखाई दे रहा है ना, इसी की बात हो रही है, ये ऊपरी भाग। तो इसमें आप देखेंगे महाखंड छिपिका जल प्रपात नदी अपवहन, ये आप लोगों को दिखाई दे रहा है। और फिर आप दूसरे नंबर पर आएंगे तो मध्य भाग जलोढ़ शंकु जलोढ़ पंख नदी भृगु विसर्प। फिर आप देखेंगे तीसरा निचला भाग तो बाढ़ का मैदान विसर्प गोखुर झील डेल्टा आपको देखने को मिलेगा। ये मुख्यतः अपरदन, ये परिवहन, ये निक्षेप, यानी कि यहां से ला रहे हैं, देखिए बहाकर यहां से परिवहन लेकर यानी कि ले जाकर यहां निक्षेप यानी कि छोड़ दे रहे हैं, ठीक है। ये आप देखें ऊर्ध्वाधर अपघर्षण हो गया, ये नदी घाटी का चौड़ा होना, यहाँ कुछ निक्षेपण यहाँ भी छोड़ देना, जमा कर देना, यहाँ जलोढ़ निक्षेपण यहाँ भी छोड़ देना, ठीक है। और ये सागर में मिल जाती हैं, आप सभी जानते हैं। महाखंड अथवा भी आकार की घाटी आप लोगों को ये दिखाई दे रही है, और खुली चौड़ी तथा आप देखेंगे मंद ढाल वाली घाटी दिखाई दे रही है, बहुत मंद ढाल सपाट तथा चौड़ी घाटी आप लोगों को दिखाई दे रही है। ये सभी आप देखेंगे नदियों से ही बनती हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब जलप्रपात के बारे में पढ़ लेते हैं, जलप्रपात के बारे में भी आप लोग पढ़ते रहते हैं। तो नदी के मार्ग में यका यकायक किसी तीव्र विच्छिन्नता के कारण उपस्थित जल का अधिक ऊंचाई से नीचे को प्रवणता के साथ गिरने को जलप्रपात कहते हैं। यानी कि आप देखिए ये इस तरह से ऊपर से नदी गिर रही है, यहाँ एकाएक गिर रही है, ठीक है, इसी को जलप्रपात कहते हैं। और आप लोग जाया करिएगा इस तरह की स्थानों पर, देख के आया करिएगा जलप्रपात कैसे बन रहा है। भेड़ा घाट, धुआंधार, ये जबलपुर मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे, जाया करिएगा वहां नर्मदा नदी पर। और इसका निर्माण कठोर एवं मुलायम शैल स्तर परस्पर छेदित अथवा लंबवत अवस्था में विच्छिन्नता उत्पन्न होने से होता है। और विश्व में नियाग्रा प्रपात यूएसए में आपको देखने को मिलेगा। लिविंग स्टोन और विक्टोरिया जलप्रपात ये अफ्रीका में, एंजल प्रपात ये वेनेजुएला में, और आप देखेंगे जोंग प्रपात जोंग प्रपात, धुआंधार प्रपात भारत में देखने को मिलेगा, ठीक है। प्रवाहित नद, प्रवाहित जल रनिंग नदी द्वारा अपरदन कार्य आप देखिए, अपरदन कार्य की विधियां संचारण यानी कि घोलीकरण, अपकर, अपघर्षण, सन्नि, सन्निघर्षण, जल गति प्रक्रिया। तो ये भी आप लोग आकृति आप लोगों को दिखाई दे रही जल प्रपात की, देख लीजिए दिखाई दे रही है या नहीं, देख लीजिए जल प्रपात की ये आकृति। इसमें आप देखेंगे कि ये आप लोगों को दिख रहा है, ये जल गिर रहा है। देखिए ये डोलोमाइट, ये सेल हो गई, ये चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर आपको दिखाई दे रहा है। ये आप देखेंगे बलुआ पत्थर एवं सेल दिखाई दे रहे हैं, नीचे आप लोगों को सेल दिखाई देते हैं। फिर आगे चलेंगे आप लोग, आगे क्या देखेंगे, नदी अपरदन द्वारा निर्मित भू आकृतियां, तो भी आकार की घाटी नदियां से ही बनती हैं, जलप्रपात भी नदियों से बनते हैं, छिपिका भी नदियों से, जलगर्तिका भी, नदी वेदिका भी, नदी विसर्प भी और पैनी प्लेन भी ये नदियों के द्वारा ही बनाए जाते हैं। इन्हें भी आप लोग याद रख लीजिएगा, रख पाओगे या नहीं। ये छिपिका आप लोगों को दिखाई दे रहा है। फिर आप देखेंगे कि ये विसर्प झील और नीचे आप देखेंगे नदी सर्पण चापाकार झील आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये आकृतियां भी बनती हैं। किसी नदी में तेज बहने वाली जलधारा का वह क्षेत्र जिसमें तल में जल के चक्का चक्करदार भंवरों द्वारा जल जब परिवाहित कंकड़ियां और पिस्तर टुकड़ों को घुमाए जाने जाने उसके घर्षण यानी कि वर्षण और छेदन से बेलनाकार गर्तों का निर्माण होता है और नदी विसर्पों का निर्माण नदी के मंद वेग से प्रभावित होते समय होता है एक तरह से। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और अपरदन द्वारा क्रिया द्वारा हुआ कोई बक या लोप की तरह मोड़ होता है। और इस तरह से देखेंगे कि नदी मोड़ का उत्तरजीवी भाग जो नदी के द्वारा अपनी विसर्प ग्रीवा ग्रीवा को लघु मार्ग से काट देने के पश्चात एक छोटी सी चापाकार झील के रूप में अवशिष्ट भाग को चाप झील या गोखुर झील भी कहते हैं। यहाँ आप लोगों ने देखा होगा चापाकार झील आप लोगों को दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है या नहीं दिखाई दे रही है। और ऊपर आप देखेंगे कि क्या गोखुर झील आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और नदी द्वारा अपरदन कार्य को नदी घाटी का विकास भी कहते हैं। और जो आप देखें घाटी का गहरा होना युवावस्था, घाटी का चौड़ा होना पूर्णावस्था, घाटी का लंबा लंबा होना वृद्धावस्था का सूचक है। और जॉनसन एवं कुछ अन्य विद्वानों ने नदी एवं घाटी को आसामा को सामान्य अर्थों में प्रयोग किया है और विविध आधारों पर घाटी का वर्गीकरण भी किया है। क्या किया? वर्गीकरण। ये वर्गीकरण का आधार हो गया, ये घाटी के प्रकार हो गए।
इसमें आप देखेंगे कि भू आकृति चक्र को की अवस्था के अनुसार, भू आकृति चक्र की अवस्था के अनुसार युवा घाटी, प्रौढ़ घाटी और वृद्ध घाटी। उत्पत्ति के आधार पर आप देखेंगे अनुवांशिक वर्गीकरण तो अनुवर्ती घाटी, परावर्ती घाटी, प्रत्यानुवर्ती घाटी, नवानुवर्ती घाटी, आक्रम आक्रमवर्ती घाटी देखने को मिलेगी। और संरचनात्मक नियंत्रण के अनुसार एक दिग्गज घाटी, अपनति घाटी, अभिनति घाटी और भ्रंश घाटी आप लोगों को रिफ्ट वैली के बारे में आप लोग सुने होंगे, ठीक है, तो उसी की बात हो रही। और भ्रंश रेखा घाटी, संधि घाटी आप लोग देखते हैं। संरचना के आधार पर आप देखेंगे, ये आप लोग संरचना दिशा के अनुसार देखें तो दो तरह के देखने को मिलेंगे, एक तो पूर्ववर्ती घाटी और दूसरी है अध्यारोपित घाटी। और अगर आधार तल में परिवर्तन के अनुसार देखें तो निब निबगन घाटी घाटी और पुनर्योनित घाटी आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके बाद आगे चलते हैं, नदी के निक्षेप नदी के निक्षेप कार्य में निर्मित भू आकृतियों में जलोढ़ पंख, शंकु, बात का मैदान, प्राकृतिक तटबंध और डेल्टा मुख्य हैं। जलोढ़ पंख एवं शंकु का निर्माण पर्वतीय उद्गमों से निकलने वाली प्राय सभी नदियों से होता है, जो अपने जल द्वारा डेल्टा परिवा, परिवाहित किए कुछ पदार्थों का निक्षेप करती हैं, जो प्राय पंखाकार होते हैं। यानी कि आप देखिए, कहने का मतलब ये है कि जो पर्वतीय उद्गम से निकलने वाली नदियां हैं वो अपने साथ कुछ लाती हैं और फिर निक्षेप कर देती हैं, और उसी से आप देखते हैं जो प्राय पंखाकार होता है, पंख के आकार का होता है, और इन्हें जलोढ़ पंख भी कहते हैं। और जलोढ़ पंख की आकृतियां अधिक प्रबल प्रबल ढाल वाली होती हैं, भाली और अधिक स्थल शंकु के आकार की होती हैं, तो वह जलोढ़ शंकु कहलाती हैं। नदी के मुहाने पर निक्षेपित जलोढ़ पदार्थों से निर्मित निम्न स्तरीय दलदल दलदली मैदान की ही डेल्टा कहलाता है। निक्षेप का मतलब सोच रहे हैं आप लोग, ये नदी जल में जलोढ़क की मात्रा में वृद्धि आप देखिए। फिर आप देखेंगे और ये नीचे भूमध्य सागर, नील का चापाकार डेल्टा आप लोगों को दिखाई दे रहा है, नील नदी आप लोगों को दिखाई दे रही है। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। चापाकार डेल्टा तो यह धनुष के आकार का बजरी रेत सिल्ट आदि कणों से निर्मित होता है और नील, गंगा, सिंधु, राइन, होंगो, Irrawaddy, Volga, Danube, पोल राइन, रियो के डेल्टा भी इसी प्रकार के आपको चापा चापा आकार डेल्टा के रूप में देखने को मिलेगा। तो पूछ लेगा आपको, चापाकार डेल्टा किन नदियों के द्वारा बनाया जाता है, और यह धनुष के आकार का बजीर रेत सिल्ट आदि कणों से निर्मित होता है। और जो नील नदी हो, गंगा हो, सिंधु हो, राइन होंग हो, Irrawaddy, Volga, Danube, Pro Rhine, Rio के डेल्टा इसी प्रकार के आपको देखने को मिलते हैं। आगे आप लोग देखते हैं, ये आप देखिए पंजा का डेल्टा, यह अधिक वेग वाली नदियों द्वारा सूक्ष्म कणों से बनता है और इनमें डेल्टा का आकार हाथ की उंगलियों जैसा होता है। मिसिसिपी का डेल्टा इसी का उदाहरण है। ये आपसे पूछ लेगा पंजा का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है, मिसिसिपी का डेल्टा, ठीक है। और मिसिसिपी का पंजा आकार डेल्टा आप लोग देख लीजिए, बेटेन साउंड, मैक्सिको की खाड़ी, तो देखिए पाँव के बिल्कुल आप लोग देख रहे हैं ना उसी तरह से। फिर आप देखें भूमध्य सागर ट्राइबर नदी, ये ट्राइबर का डेल्टा आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ज्वारनद मुखी डेल्टा, तो नदी का जलमग्न मुहाना जहां सागरीय लहरें या ज्वारीय तरंगें निक्षेपित पदार्थ बाहर ले जाती हैं, एस्चुरी कहलाती हैं। और ऐसे मुहाने के अवसाद के निक्षेप से लंबे व सक्रिय डेल्टा का निर्माण होता है। मैकेंजी, एल्ब, हडसन, वेस्चुला, नर्मदा, ताप्ती नदियों के डेल्टा इसी प्रकार के डेल्टा है, ज्वार नद मुखी डेल्टा है। और आपको मालूम होगा कि जो डेल्टा एस्चुरी का निर्माण करती है कौन, ताप्ती, और आप देखते हैं कि कौन, नर्मदा, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। खंडित डेल्टा, सागरी लहरें डेल्टा को नियंत्रण घाट काटती रहती हैं तथा कुछ भाग को बाहर ले जाती हैं। ऐसे कटे फटे भग्नाकार या खंडित डेल्टा कहलाता है। ऊपरी अमेरिका की रियो ग्रांडो का डेल्टा इसी तरह का डेल्टा आपको देखने को मिलेगा। एक आप देखेंगे पाल युक्त डेल्टा, तो इसमें आप देखेंगे जब एक नदी की कई धाराएं पाली के रूप में पृथक डेल्टा का निर्माण करती हैं और मुख्य नदी द्वारा निर्मित डेल्टा का विकास रुक जाता है, ऐसे डेल्टा को क्षीणाकार डेल्टा भी कहा जाता है। अग्रवधि डेल्टा, तो अधिक प्रबल प्रवग सागरीय लहरें मुहाने पर निक्षेपित जलोढ़ों को जलोढ़ को मुहाने के पासों की ओर फैला देती हैं और जिसे पास मुड़ जाते हैं और नोकदार डेल्टा निर्माण होता है और भूमध्य सागर तट पर ट्राइबर डेल्टा ऐसा ही उदाहरण देखने को मिलेगा। नदी के द्वारा निक्षेप कार्य जलोढ़ शंकु हो गया, शंकु, बाढ़ का मैदान, प्राकृतिक तटबंध, डेल्टा आपको देखने को मिलेगा। और डेल्टा के प्रकार आपको बता चुका हूं, चापा का डेल्टा जैसे नील नदी का डेल्टा इसी का उदाहरण है, पंजा का पंजाकार डेल्टा ये मिसिसिपी नदी का, ज्वारनद ज्वारनद मुखी डेल्टा नर्मदा नदी का, खंडित डेल्टा रियो ग्रांडे नदी का, पालयुक्त डेल्टा पद्मा नदी का, अग्रवर्धी डेल्टा जैसे भूमध्य सागर पर ट्राइबर डेल्टा आपको देखने को मिलेंगे। इन नदियों के बारे में और डेल्टा के बारे में जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। जो SSC Bank Railway होते हैं ना, उनमें भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। विस्तार की दृष्टि से डेल्टा, तो प्रगतिशील डेल्टा जो सागर की ओर विकसित होता रहता है जैसे गंगा मिसिसिपी का। अवरोधित डेल्टा जब सागरी लहरों पर धाराओं के कारण डेल्टा का विकास रुक जाता है। परित्याग डेल्टा जब नदियां अपने पूर्ववर्ती डेल्टा को छोड़कर नए डेल्टा का निर्माण करती हैं, जैसे होंगो नदी का डेल्टा जो पहले सं, संतोग प्रायद्वीप के दक्षिण में था, वर्तमान में उत्तर में आप लोगों को देखने को मिलेगा।
अगर भूमिगत जल की बात करें तो धरातल के नीचे भूपृष्ठीय शैलों में के छिद्रों और दरारों में उपस्थित जल के भूमिगत जल अथवा अधोभूमिगत जल कहलाता है। आप लोग कहते हैं ना कि भूमिगत जल का धरातल नीचे जा, जा रहा है। पहले एक समय आप लोग देखते थे कि कम ही गहराई में आपको पानी मिल जाता था धरती में, लेकिन आज आप देखिए कि गहराई बढ़ती जा रही क्योंकि पानी घटता जा रहा है, तो उसी की बात हो रही है। ये आप देखें उल्का जल या आकाशीय जल जो वर्षा या हिम द्वारा प्राप्त होता है और शैलों की संधियों, छिद्रों या दरारों में रिसकर सतह के नीचे पहुंचता है। और आप लोगों से कहा जाता है ना कि छोटे छोटे, सरकार कहती भी है, छोटे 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 तलैया तालाब बनाइए, पानी रोकिए जिससे वो धरती में जा सके और भूमि तल, भूमि जो धरातल जल है, भूमिगत जल है, उसका स्तर बढ़े। सहजात जल तो झीलों और सागरों में निक्षेपित अवसादी शैलों के छिद्रों अथवा सुराखों में स्थित जल को सहजात जल कहते हैं। मैग्मा जल, यह जल ज्वालामुखी क्रिया के कारण तप्त मैग्मा शैलों में प्रवेश करता है। इन स्रोतों से प्राप्त जल धरातल के नीचे आप अपरागम या अप्रवेश शैलों के छिद्रों में एकत्रित जल के कारण शैलें धीरे धीरे जलयुक्त होने लगती हैं। यह क्रिया शैलों की संपृक्तता कहलाती है। और जलयुक्त शैलों का ऊपरी तल जल तल अथवा भौम जल स्तर कहलाता है। और भूमिगत जल की स्थिति के कारण धरातल के नीचे तीन मंडल आप लोगों को देखने को मिलते हैं। और देखिए ज्वालामुखी की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं उसमें से मैग्मा निकलता है, लावा निकलता है और तरह तरह की उससे भी आकृतियां बनती हैं। पीछे हम लोग बात कर चुके हैं। भूमिगत जल, कार्स्ट प्रदेश में भूमिगत जल के प्रकार देखें तो उल्का या आकाशीय जल, सहजात जल, मैग्मा जल देखने को मिलेगा। भूमिगत जल के मंडल देखें तो आ, असंपृक्त मंडल, संपृक्त संतुष्ट संतुष्ट मंडल, चट्टान प्रवाह मंडल आपको देखने को मिलेगा। इसमें आप देखेंगे असंपृक्त मंडल भूमिगत जल का सबसे ऊपरी भाग होता है, इसे वातन क्षेत्र भी कहते हैं। या शैलें जल के संपर्क नहीं होती हैं। वहीं अगर हम लोग संपृक्त संतृप्त मंडल देखें तो असंपृक्त मंडल से रिसका जल नीचे पहुंचता है और शैलों के छिद्र पूर्णतः जलयुक्त होते हैं और यह जल वर्षाकाल अथवा शुष्क ऋतु में घटता बढ़ता रहता है और से आंतरिक संपृक्त मंडल कहते हैं। और नीचे सेल सदैव संपृक्त रहती है और उसे स्थायी संपृक्त मंडल कहते हैं। और तीसरा आप देखेंगे चट्टान प्रवाह मंडल, इसमें भूमि में जहां शैलों के छिद्र पर्याप्त बंद हो जाते हैं और जल उसमें नीचे रिस नहीं पाता है, यह एकत्रित जल जल भरा कहलाता है। और भूमिगत जल कुएं, स्रोत, स्रोत, कूप अथवा पाताल तोड़ कुएं और गीजर के रूप में प्रकट होते हैं। ठीक है। और भूमिगत जल, भूमिगत जल द्वारा अपरदन, भूमिगत जल द्वारा अपरदन भौतिक एवं रासायनिक होता है। और भूमिगत जल द्वारा अपरदित विधियां अगर आप देखें तो घुलन क्रिया, अपकर्षण, सन्निघर्षण, जल गति क्रिया होती है। घुलनशील क्रिया की बात करें तो आप देखेंगे इसके द्वारा इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मिश्रित जल घोलक का कार्य चूने की घुलनशील सेलों को विशेष रूप से प्रभावित करता है और जिसमें धरातल पर अनेक छोटे छोटे छिद्र बन जाते हैं और उन्हीं छिद्रों से जल धीरे धीरे धरातल के नीचे पहुंचता है और घुलनशील पदार्थों को घुलाने का कार्य करता है और जिससे सेल ढीली पड़कर टूट जाती हैं। अब चूना को आप लोग देखते लीजिए, आप लोग अभी भी चूने को अगर सामने से भी अगर पानी में डाल दें तो उसमें आप देखते होंगे कुछ समय के बाद वो घुल जाता है। अब घर्षण बल, ये अपघर्षण के अंतर्गत भूमिगत जल के प्रवाह की गति बहुत मंद होती है और इसका कार्य नगण्य होता है। फिर आप देखिए संघर्षण, इस प्रकार में सेल, इस क्रिया में सेल के टुकड़े प्रभावित, प्रवाहित होते समय परस्पर रगड़ खाकर टूटते फूटते हैं और जिन उनका आकार छोटा होता जाता है। क्या होता जाता है? छोटा हो जाता जाता है। जलगति क्रिया, तो इस क्रिया में जल बिना किसी अन्य साधन के जल भूमि में प्रवाहित होते समय कंकड़, पत्थर, मिट्टी आदि चट्टानों के ढीले पदार्थों को अपने साथ खिसका ले जाते हैं। और भूमिगत जल का परिवहन कार्य बिल्कुल महत्व नहीं रखता है क्योंकि भूमिगत जल की गति आदि मंद होती है। अब नीचे कहाँ वो तेजी से बह पाएंगे और केवल सूक्ष्म कण ही परिवहित होते हैं, परंतु निक्षेपात्मक कार्य बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भूमिगत जल में बाध, इसमें आप देखिए बाधा, भूमिगत जल में बाधा उसमें घुले हुए पदार्थों द्वारा निक्षेप करती है और तापमान की बढ़ोतरी जल का बाष्पीकरण करके निक्षेप प्रेरित करती है। भूमिगत जल में तापमान की कमी उसमें उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा घटने या उस पर दबाव घटने से जल की घुलन क्षमता कम होकर पदार्थ निक्षेपित करती है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। फिर आप देखें काष्ठ स्थलाकृतियां तो घुलनशील क्रिया द्वारा निर्मित होती हैं और अपरदनात्मक एवं निक्षेप निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां बनती हैं। दक्षिण में दक्षिणी फ्रांस, ग्रीक, स्पेन, उत्तरी पोर्टो रिका, जमैका, पश्चिमी क्यूबा, यूएसए में इंडियाना, पश्चिमी और मध्य केंटुकी, वर्जीनिया, टेनेसी में मिलती हैं इस तरह की। काष्ठ स्थलाकृतियों में देखें तो काष्ठ शब्द की उत्पत्ति यूगोस्लाव भाषा के क्रास शब्द से हुई है, जिसका तात्पर्य चूने के प्रदेश से होता है। एड्रियाटिक तट पर सागर तट तल से 200 मीटर ऊपर लगभग 480 किलोमीटर लंबा और 80 किलोमीटर चौड़ा चूने का प्रदेश स्थित है और यहाँ जल की घुलनशील क्रिया द्वारा अनेक प्रकार की विशिष्ट अपरदनात्मक और निक्षेपात्मक आकृतियां उत्पन्न होती हैं। इन्हें काष्ठ स्थलाकृतियां कहते हैं। युगोस्लाविया के अतिरिक्त दक्षिणी दक्षिणी फ्रांस के कौन से ग्रीस, स्पेनिश, एंडालूसिया, उत्तर पोर्टो रिको, जमैका, पश्चिमी क्यूबा, संयुक्त राज्य में इंडियान, पश्चिमी मध्य केंटुकी, वर्जीनिया, टेनेसी और मध्यवर्ती फ्लोरिडा में भी स्थलाकृतियां मिलती हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के आप देखें कार्ल्सबाद, न्यू मैक्सिको, इंग्लैंड के चाक प्रदेश, फ्रांस के चाक क्षेत्र, जूड़ा पर्वत, अल्पस और एपिनाइन पर्वतों के कुछ भाग में मिलती जुलती काष्ठ स्थलाकृतियां विकसित हुई हैं और इन्हें गौड़ काष्ठ क्षेत्र कहते हैं। और काष्ठ स्थलाकृतियां उन्हीं क्षेत्रों में विकसित होती हैं जहां ये आप देखेंगे सतह पर अथवा सतह के निकट घुलनशील शैलें जैसे चूना पत्थर, डोलोमाइट, सैल लवण, सैल खड़ी, घड़िया आदि हो, खड़ियाँ। और यह शैलें बलित अथवा भ्रंशित हो, शैलों में संधियां सुविकसित होती होनी चाहिए और जिससे जल धीरे धीरे विकसित हो सके और भूमि के जल की पूर्ति पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए इसमें। फिर आप देखें काष्ठ प्रदेश में अपरदनात्मक स्थल रूप, भूमिगत जल के अपरदन स्वरूप, तो इसमें आप देखेंगे लेपीज, जब चूने की चट्टानों पर कार्बन मिश्रित जल बहता है तो इसके कुछ अंश को घुलाकर संधों एवं दरारों से पानी भीतर प्रवेश कर जाता है और चट्टानों की संधों को अधिक चौड़ा कर देता है और समस्त धरातल कटा फटा दिखाई देता है। इसे फ्रांसीसी भाषा में लेपीज, जर्मन में आप देखें कारेन और अंग्रेजी में कलिंट या एवं ग्राइक और सर्बिया भाषा में बोगाज कहते हैं इसे। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे घोक रंध, काष्ठ प्रदेश में क्षैतिज परतों युक्त चूने के समतल धरातल पर कार्बन डाइऑक्साइड मिश्रित जल की घुलन क्रिया से असंख्य घोल रंध बन जाते हैं और संधियों में घुसकर जल उनका विस्तार करता है। यह कीपाकार और बेलनाकार होते हैं। विलयन छिद्र, जब घुल घोल रंध बड़े आकार के हो जाते हैं, यह डा लाइन और डो लाइनस कहलाते हैं। चलिए, तो ये भी याद रखिए, भूमध्य सागर ये आप देख लीजिए। और इस तरह से आप देखें काष्ठ प्रदेश में अपना अपरदनात्मक स्थलाकृतियां, लेपीज हो गया फ्रांस में, कारेन हो गया जर्मन में, क्लिंट हो गया अंग्रेजी में, ग्राइक हो गया सर्बिया में, घोल रंध हो गया, विलयन छिद्र हो गया, काष्ठ खिड़की, घोल पटल, युवाला या सकुंडा, पनार्स, काष्ठ घाटियां, कंदरा या गुफा, प्राकृतिक पुल, चूर्ण कूट आपको देखने को मिलेगा। काष्ठ झील की बात करें तो जो जब डोलाइन के जल में मिट्टी का जम जाती है और जल संचित होने लगता है तो छोटी झील बन जाती है, जैसे फ्लोरिडा के एलागुआ झील आपको देखने को मिलेगा। घोल पटल एक उथला विस्तृत बेसिन होता है। सैकुंड या युवाला, या आप देखें या तो घोल घोलीकरण द्वारा या फिर डोलाइन की ऊपरी छत के ध्वस्त हो जाने से बनते हैं। राजकुंड या पो, पोलजे जो सूर साकुंड के बड़े होते हैं। पनार्स पानार्स ये लंबवत चौड़े मार्ग जिसमें होकर छिद्रों और संधियों का जल गुफाओं में प्रवेश करता है। फ्रांस में अन्वेष कहलाते हैं। चलिए, तो ये आप लोग भी याद रखिएगा। काष्ठ घाटियों की बात करें तो जो धस्ती निवेशी का जब काष्ठ मैदान का धरातल उछलती छलती जैसा दिखता है और काष्ठ मैदान में बहती हुई नदियों का जल छिद्रों और, दर, और दरारों के सहारे भूमिगत होने लगता है और छोटी नदियों धरातल पर धंसती निवेशिका के रूप में बहती हैं। जब धरातल पर बहने वाली नदी का जल भूमिगत होकर घाटी शुष्क हो जाती है और शुष्क नदी तल बन जाता है तो अंध अंधी घाटी बनती है और यू आकार की घाटी घोलन क्रिया द्वारा बनती है तो घोलन घाटी अथवा काष्ठ घाटी भी कहलाती है। ये आप देख लीजिए, चूने के प्रदेश में अपर्दित स्थलाकृतियां हो गई आप लोगों की, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। बड़े क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार, आप देखते हैं क्या कर लेता है, पूछ लेता है। एक आप देखें कंदरा या गुफा, तो भूमिगत जल की घुलन क्रिया और अपघर्षण द्वारा बनती है या भूमि के निचले नीचे खोखली आकृति है जो विभिन्न आकार और विस्तार में पाई जाती है। प्राकृतिक पुल, ये जब कंदरा की छत गिरने पर उसका एक भाग पुल के रूप में अथवा चूने के प्रदेश में विलयन छिद्र पर भीतर ही भीतर लुप्त होकर अपघर्षण और घुलन क्रिया द्वारा कंदरा का निर्माण होता है और पुनः सतह पर प्रकट होती है। और कंदरा की छत छसकने पर केवल दोनों किनारों को जोड़ने वाली छत वाला भाग शेष बच जाता है, तो इसे काष्ठ पुल भी कहते हैं। एक आप देखेंगे चूर्ण कूट, जब घुलनशील क्रिया द्वारा अधिकांश सेलें नष्ट हो जाती हैं, केवल कठोर सेल अपरदन से अप्रभावित रह जाती है, तो अप्रभावित कठोर सेलों के टीले का अवशिष्ट पहाड़ी के रूप में रह जाता है, जो युगोस्लावा युगोस्लाविया में हम्स, पोर्टोरिका में पेपिनो पहाड़ी और क्यूबा में मोगोटस और फ्रांस में बूटे कहते हैं इसे। भूमिगत जल द्वारा निक्षेपात्मक स्थल रूप, तो आप देखिए भूमिगत कंदराओं में जल के बाष्पीकरण होने से कार्बन डाइऑक्साइड पृथक होने और कैल्शियम कार्बोनेट के निक्षेप गुफा के फर्श और छत पर एकत्रित होने लगते हैं। यह निक्षेप टेवरटाइन कहलाता है, टेवरटाइन कहलाता है, ठीक है। ये आप देख लीजिए काष्ठ स्थलाकृतियां निक्षेपात्मक आकार में आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इसमें क्या देखने को मिलेंगी? देखने को मिलेगी हेली, ये आप देखेंगे हेली क्वाइट कैक्टाइट, इसलिए कैक्टाइट। और ये आप देख रहे हैं कि ये आप लोगों को स्टेगिमाइट स्तंभ आप लोगों को ये दिखाई दे रहा है स्तंभ, ठीक है। तो ये भी छोटी छोटी आकृतियां हैं, इन्हें समझिएगा और आगे बढ़िएगा आप लोग। और यह आकृतियां हैं और ये आप देखें अष्टुस्तास्म या स्टेलेक्टाइट, जब कंदरा की छत पर पदार्थों का निक्षेप स्तंभ के रूप में नीचे की ओर विकसित होता है तो इसे आकाशीय स्तंभ भी कहते हैं। और भूमिगत जल द्वारा निक्षेपात्मक स्थल रूप निष्तास्म, आस आ, आश्चुतास्म, ग्रह स्तंभ, हेली हेलिकटाइट, जियोड, संगठन, सिराएं। या आप देखेंगे इसमें स्टेलेगमाइट जब फर्श पर स्तंभ की आकृति बनाकर ऊपर की ओर विकसित होती हैं तो इसे आप लोग पातालीय स्तंभ भी कहते हैं। गुहा स्तंभ जब आर्स ये आप देखें आश्चुतास्म और निश निश्चुतास्म एक दूसरे की ओर बढ़ते हुए स्तंभ की रचना करते हैं। जब स्तंभ का निर्माण आर्द्रता युक्त सतह पर किसी भी दिशा में होता है तो हेली हेलिकटाइट कहलाता है। और इसके अतिरिक्त जियोड जब सेल संधि और विवरों में सिलिका निक्षेप हो जाता है। साग्रंथन जब ठोस कण के चारों ओर पदार्थ एकत्रित होकर कैल्शियम कार्बोनेट का निक्षेप करते हैं। सिराएं जब सेल संधियों में खनिजों का निक्षेप होता है आदि गौण आकृतियां बनती हैं। तो ये भी आप लोग देखिए। अब हिमानी द्वारा कार्य वर्क ऑफ ग्लेशियर, तो हिम जल का ठोस रूप होता है, यानी कि आप लोग बर्फ से इसका मतलब निकालिए, किससे, बर्फ से, ठीक है। और जिसका कार्य क्षेत्र केवल उच्च अक्षांशों और हिमवृत भागों में होता है। वारसेस्टर के अनुसार हिमानी या हिमनद हिम की ऐसी राशि होती है जो धरातल पर संचय के स्थान से एक से धीरे धीरे खिसकती है। और फ्लिंट के अनुसार आप देखें तो हिमानी की उत्पत्ति पिछले जल एवं तुषार के पुनः रवीकरण की क्रिया से होता है। और हिमनद हिम हिमनद हिम क्षेत्रों से गुरुत्व के कारण कारण नीचे धीमे खिसकते हैं और हिम क्षेत्र की निचली सीमा हिम रेखा कहलाती है, और जिससे ऊपर हिम सदैव जमी रहती है और विषुवत रेखा पर हिम की ऊंचाई अधिक और ध्रुवों पर अथवा उच्च अक्षांशों में कम होती है। पर्याप्त हिमपात, वर्ष भर न्यून तापमान, सामान्य स्थल ढाल और तीव्र पवनों एवं सूर्याताप से सुरक्षित ढाल हिम की उत्पत्ति और विकास के लिए आवश्यक दशाएं हैं। और आकार, स्वरूप एवं निर्माण प्रक्रिया के दृष्टिकोण से चार प्रकार की हिमानियां होती हैं। हिम टोपी या हिम चादर जो पर्वत शिखरों पर होती है और का लघु रूप अधिक ऊंचाई पर स्थित होती है और इसमें इससे अनेक हिमानियों की उत्पत्ति होती है। महाद्वीपीय हिमानी हिम चादर लगातार हिम संचित होने से होने से विस्तृत क्षेत्र में स्थिति स्थिति होती है, जहां इनके सरकने की गति बहुत मंद और आदर्श होती है। महाद्वीपीय हिमानी कहलाती है, जैसे ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका में आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये भी याद रखिए। एक आप लोग देखते हैं पर्वतीय या फिर घाटी हिमानी या उच्च अक्षांशों में स्थित हिम क्षेत्रों से जब हिम राशि गुरुत्व के कारण ढाल के नीचे खिसकती है तो इस पर्वतीय अथवा घाटी हिमनद कहलाती है। आल्प्स में इन घाटियों का विशेष अध्ययन होने के कारण इन्हें अल्पाइन हिमनद भी कहा जाता है और घाटी की ओर बहने के कारण इन्हें घाटी हिमानी भी कहते हैं। आल्प्स, हिमालय, काराकोरम में ऐसी घाटियां देखने को मिलेंगी।
ग्रीप, ग्रीपदीय हिमानी, तो जब हिमानियां पर्वतों से उतरकर तलहटी में एकत्रित हो जाती हैं और उच्च अक्षांशीय पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती हैं तो अल-, हैं अलास्का की मेला स्पिना हिमानी, पश्चिमी ग्रीनलैंड की फेडरिक साहब हिमानी और अंटार्कटिका में वाटर पॉइंट ऐसी ही कहानी हिमानियां देखने को मिलेंगी। हिमानियों, हिमानी हिमनद क्षेत्रों में हिमानियों के प्रकार तो आप देखें हिम टोपी हो गया, महाद्वीपीय हिमानी जैसे ग्रीनलैंड और अंटार्कटिक, अंटार्कटिका। पर्वतीय हिमानी या घाटी हिमानी में आप देखें हिमालय आल्पस, गिरिपदीय हिमानी में आप देखें अंटार अंटार्कटिका में वाटर पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि हिमानी द्वारा अपरदन कार्य, तो हिमानी द्वारा अपरदन कार्य विधियां अपघर्षण, उत्पाटन, सन्निघर्षण। अपघर्षण की बात करें तो इसमें कंकड़ पत्थर शिलाखंडों से युक्त अपरदन होता है और यह पदार्थ रेगमाल की तरह हिमानी के पास और नली की को घिसते रगड़ते हुए खुरचते चलते हैं। उत्पाटन, ये आप देखेंगे कि जब पिछले कुछ हिम से प्राप्त जल सेल संधियों और दरारों में प्रवेश करता है और तापमान गिरने पर जमकर सेलों को कमजोर करता है और बड़े बड़े शिलाखंड टूटते हैं, इस क्रिया को विजिंग कहते हैं। और जब सेलें दबाव के कारण जल सहित टूटती हैं वहां गर्त बन जाता है और यह क्रिया उत्पाटन कहलाती है। सन्निघर्षण, तो इसमें आप देखेंगे कि जब शिलाखंड परस्पर रगड़कर खंडित होते हैं और चूर्ण में परिवर्तित हो जाते हैं, हिमानी का अपरदन कार्य erosion और वेलोसिटी पर आधारित होता है। अपरदन कार्य के दृष्टिकोण से हिमानी को आप देखें। फिर आप देखिए केंद्रीय सुरक्षित मंडल, यहाँ अपरदन एवं निक्षेप दोनों नगण्य है। मध्यवर्ती मंडल, यहाँ सर्वाधिक अपरदन होता है। परिधीय मंडल, यहाँ निक्षेप कार्य अधिक महत्वपूर्ण होता है और हिमानी द्वारा सबसे अधिक अपरदन कार्य पर्वतीय अथवा घाटी हिमानी द्वारा होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और हिमानिया, हिमानी के घाटियाँ, इसमें आप देखिए सरक हिम गैर और टार्न, अरेत, ग्रीसिंग, काल, नूना, नूनाटक, सरंग, पुंछ और मेसशिला या भीड़पीठ, हिम सोपान, फ्रेयोड आदि मुख्य हिमानियों द्वारा निर्मित घाटियां हैं। यू आकार की घाटी, तो इसमें तली सपाट, चौरस और ढाल खड़े होते हैं और अवघर्षण तथा उत्पादन क्रियाओं द्वारा बनती हैं और इनके किनारे सोपान होते हैं। इंग्लैंड की रेडियल और कैलिफोर्निया की योसमाइट, स्विट्जरलैंड की ला, लाटर ब्रूनेन प्रसिद्ध हिमानी आप लोगों को देखने को मिलेगी यू यू आकार की। समझ रहे हो आप लोग कि नहीं समझ पा रहे हो यू आकार? ये आप देखिए शीश शिखर, शीश विवर हो गया, हिमनद हो गया, ये दरारें आप लोगों को दिखाई दे रही हैं। ये पहाड़ी ढाल पर सार्क का विकास हो रहा है। फिर यहीं अगर आप लोग बगल में देख लीजिए एक और आकृति है, हिमाच्छादन की पहल ये आप देख रहे हैं, ये आप देखेंगे कि चिकनी सतह हो गई और भी आकार की घाटी यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। फिर नीचे आएंगे आप लोग तो यहाँ भी आप लोगों को एक दिख रहा है हिम गहवर सरक, ग्रीसिंग, एक ग्रीसिंग और एरेट देखने को मिलेगा। हिमनद के अपरदन से बनी तीन प्रमुख स्थलाकृतियां हैं इसमें। और फिर आप देखेंगे हिमनद काल में तो एरेट, यहाँ एरेट, ये ग्रीसिंग या पैरामिड चोटी हो गया, हिम गहवर सड़क आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा। और फिर नीचे आप देखेंगे मुख्य हिम पार्टी, मुख्य हिम पार्टी नीलंबी लटकती घाटी आप लोगों को दिखाई दे रहा है। और ये आप हिमनदों के पिघल जाने पर आप लोग देखेंगे इसे झील बन जाती है, यहाँ देख लीजिए। हिमनद मैदान आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। और अंतिम हिमोड़ आप लोगों को देखने को मिलता है, इसमें ड्रमलिन यहाँ देखने को मिलेगा, कोटक झील आपको देखने को मिल जाएगी, एस्कर देखने को मिल जाएंगे। हिमनद के नीचे पर से बनी प्रमुख स्थलाकृतियाँ आपको दिखाई दे रही हैं। और एक पिघलती हिमानी आप लोगों को यहाँ दिखाई देगी। तो ये सब आकृतियाँ इनसे भटकती है। लटकती घाटी, जब मुख्य घाटी भी आकार की और इसमें मिलने वाली सहायक घाटी मुख्य घाटी के ऊपर लटकती हुई दृष्टि गोचर होती है, बनती है। ये हिमग्रहण, ये आप देखेंगे कि यह अर्थ रंगमंच अथवा गहरी आराम कुर्सी के समान होती है। जर्मनी में कार, वेल्स में, स्कॉटलैंड में, नॉर्वे में वोटन कहते हैं। यह साधारण सड़क, लटकती सड़क, संयुक्त सड़क अथवा निवेश निवेशन सड़क आदि होते हैं। टार्न, जब सड़क रूपी बेसन में जल भरने पर एक लघु झील का निर्माण होता है। अरेत या तीक्ष्ण कटक, जब पहाड़ी के दोनों पास पर सड़क उत्पन्न होकर निकट आ जाते हैं। और आप देखेंगे मध्य और मध्य भाग अरेत के समान नुकीला हो जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में, संयुक्त राज्य में इन्हें कंकड़ कंकक कंकत कटक, स्विट्जरलैंड में हर्नेल हर्नली और जर्मनी में ग्रांट और पनाइंस में डेंट ब्लाच कटक कहते हैं। ग्रीस रंग, ये पहाड़ी पर बने कई सड़क नियंत्रण अपघर्षण द्वारा पीछे हट जाते हैं तो एक पैरामिड के आकार की नुकीली चोटी बन जाती है। कॉल, और जब पहाड़ी के दोनों ओर बने सड़क के मध्य की दीवारें टूटने से टीले के आर पार मार्ग खुल जाता है अथवा दर्रा बन जाता है। जब टीले विस्तृत क्षेत्र में ऊपर कर, कर उभर कर द्वीप के समान बन जाते हैं तो नो नाटक बनते हैं। और जब हिमानी के प्रवाह मार्ग में स्थित ज्वालामुखी प्लग, बेसाल्ट या अन्य शिला के सम्मुख ढाल पर हिम घर्षण से उबड़ खाबड़ ढाल बन जाते हैं तो इसे तरंग कहते हैं। और जब हिमानी अपघर्षण से चिकन चिकना या सपाट ढाल का निर्माण होता है और टीलों पर परंतु विमुख ढाल उबड़ खाबड़ होती है तो मेष शिला का निर्माण होता है। और आप देखेंगे कि हिमपात एवं सोमान यह हिम हिमानी अपरदन से पर्वतीय ढालों पर बनते हैं और जो अपघर्षण उत्पा उत्पाटन और वैशेषिक अपरदन की क्रियाओं से बनते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
पर्वतीय हिमानी द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां, यू आकार की घाटी हो गई, लटकती घाटी हो गई, सार्क या हिमगहर हो गई, कार जर्मन में, वेल्स, स्कॉटलैंड, वाटन नॉर्वे, टार्न आपको देखने को मिलेगा, आरेत या तीक्ष्ण कटक, हॉर्न या गिरिसिंह, काल देखने को मिलेगी, नू नाटक, सरंगपुच्छ, रसुमोटोने या भीड़ पीठ सेल भी कहते हैं, हिमपात सोपान, ये आप देखें मिल जाएगा। हिमानी द्वारा परिवहन कार्य, तो नदी की भांति हिमानी भी विभिन्न प्रकार आकार वाले शिलाखंड और शिला चूर्ण का परिवहन करती हैं, यानी कि अपने साथ ले आती हैं। परिवहन किया गया पदार्थ अपोड़ कहलाता है और हिम परिवहन के कारण हिमानी की सतह पर विभिन्न प्रकार के शिला शिलाखंड बन जाते हैं और यह हिम हिम पिछलने के कारण नीचे धंसने लगते हैं और इससे हिमानी की सतह पर गड्ढे बन जाते हैं और इस प्रकार के गर्त धूली कूप कहलाते हैं। और हिमानी द्वारा निक्षेपात्मक कार्य, तो हिमानी द्वारा निक्षेप से हिमोड़, ड्रमलिन, एस्कर, कैम, केटिल, हिमानी घोत मैदान का निर्माण होता है। हिमोड़ में आप देखें तो पार्श्विक हिमोड़ यह पार्श्वों के सहारे पतले कटक के रूप में सकरे लंबे खंड खड़े ढालों पर मिलते हैं। ऊंचाई आप देखेंगे 10 मीटर से 300 मीटर तक देखने को मिलेगी इनकी। तो ये भी हो गई आपकी कहानी। और ये आप देखेंगे हिमानी द्वारा निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां हिमोड़, पार्श्विक हिमोड़, मध्यस्थ हिमोड़ और तलवर्ती हिमोड़, अंतिम हिमोड़, ड्रमलिन, एस्कर, कैम, केटिल, हिमानी घोत मैदान। मध्यस्थ जलोढ़ में आप देखें तो इसका निर्माण पार्श्विक हिमोड़ द्वारा द्वारा की रचना होती है। इसमें सूक्ष्म रेत से लेकर बड़े शिलाखंड तक पाए जाते हैं जो हिमानी का अपक्षरण होने पर दिखाई देते हैं। ये आप देखिए हिमनद, पार्श्व पार्श्विक हिम, हिमोड़, मध्यस्थ हिमोड़, हिमनद, ये पार्श्विक हिमोड़ आपको अंतस्थ हिमोड़ देखने को मिलाएगी। हिमानी में हिम, हिमाड़ों की स्थिति। अंतिम हिमोड़, तो जब हिमानी का अंतिम या अग्रभाग पिघलने पर उसका आगे बहना रुक जाता है और पदार्थ अर्धचंद्राकार कटक का निर्माण करते हुए जमा हो जाता है तो हिमानी के पीछे हटने पर अंतिम हिमोड़ की रचना होती है। इससे इस इनके पीछे जल एकत्रित होने से झीलों बन, झीलें बन जाती हैं। इन हिमोड़ को पित्ती सारी हिमोड़ कहते हैं। ड्रमलिन गोलाश्रम मृत्तिका द्वारा निर्मित छोटे टीलों के रूप में देखने में उल्टी नौका या अंडे की टोकरी जैसी होती है, बनती है। मृद कटक या एस्कर ये लंबे सकरे और सर्पिल आकार वाले लहरदार तीव्र ढाल युक्त कटक हैं, जिनकी रचना बजरी, रेत और सक्रिय पत्थर से, संकड़ पत्थर से होती है। एक घाटी दलदल झील असमतल भूमि में लगभग आप देखेंगे कि 100 मीटर ऊंचे और कई सौ मीटर लंबे कटक के रूप में स्थित होते हैं। कैम या हिमानी के अग्रभाग में रेत बजरी से निर्मित तीव्र ढाल युक्त टीले होते हैं जो अंतिम मोरेन जैसे लगते हैं। कई कैम मिलकर कैम कटक, कैम हिमोड़ अथवा कैम वेदिकाएं की रचना करते हैं। कैन कैटिल, क्या कैटिल ये आप देखेंगे कि बड़े हिम खंडों के कैम के विपरीत इनकी रचना होती है और इनके मध्य छोटे टीले भी स्थित होते हैं। हिमानी घोत मैदान, जब पिघले हुए हिम का जल नदी के रूप में अंतिम हिमोढ़ के पीछे एकत्रित हो जाता है और अंतिम हिमोढ़ का पदार्थ यत तत् फैलकर निक्षेपित हो जाता है, इसे हिमानी घोत अथवा अपेक्षेप मैदान कहते हैं, अपक्षेप। और किसी पूर्ववर्त घाटी में हिमानी अपक्षेप द्वारा भराव होने से उत्पन्न विशिष्ट आकृति को वैली ट्रेन कहते हैं, ट्रेन, ठीक है। तो ये भी आप लोग देखेंगे, ये हिमानियों का की कहानी हो जाती है।
पवन यानी कि विंड, ये भी आप देखेंगे कि अपरदन के रूप में काम करती है। एक ऐसे अपरदन के रूप में काम करती है। मान लीजिए कोई आप देखिए कि पठार है या पर्वत है, तो आप देखते होंगे कि उससे हवा टकराती है और टकराते टकराते तो वहां से कुछ मिट्टी भी हटा देती है। या फिर आप लोगों ने ये नॉर्मल देखा होगा कि एक बड़ी हवा चलती है, हवा चलती है और आपने देखा होगा धरती पर, जमीन पर को कुछ मिट्टी को उठाकर दूर तक ले जाती है, तो ये भी अपरदन का काम करती है। तो पवन की कार देखें तो अनाच्छादन के कारक के रूप में पवन का अर्धशुष्क एवं मरुस्थलों का महत्वपूर्ण कार्य है। पवन का अपरदन कार्य भौतिक एवं यांत्रिक परिक्रमों द्वारा होता है और मरुस्थलीय क्षेत्रों में जल द्वारा रासायनिक क्रिया होती है और यांत्रिक अपक्षय द्वारा शैलें ढीली पड़ जाती है और जैसे पवन सरलता से अपरदित करके स्थानांतरित करती है और पवन द्वारा अपरदन क्रिया निम्न रूपों में संपन्न होती है। एक खासकर आप लोग राजस्थान वाले हिस्से में जाइए और वहां आप देखेंगे कि बड़ी एक मिट्टी का बालू को उठाकर एक तरह से उड़ा ले जाकर दूसरी जगह छोड़ देती है। अर्ध शुष्क एवं शुष्क मरुस्थल में पवन द्वारा अपरदित कार्यों की विधि विधियां ए अपवाहन, अपघर्षण, सन्निघर्षण देखने को मिलेगा। तो इसमें सबसे पहले आप लोग देखेंगे अपवाहन। इस क्रिया में ढीली तथा असंगठित सेलों सैल कणों को पवन उड़ा ले जाती है और धरातल की परत परत दर परत उतरती रहती है और आधार सेल नग्न हो जाती है और इस पे क्रिया से धरातल पर गर्त उत्पन्न होती है और जैसे मिस्र का कतारा नामक गर्त आप लोगों को इसी का उदाहरण देखने को मिलेगा। और इस तरह के देखिए अपरदन को अगर आप लोग अपने आसपास जो घटनाएं देखते हो उनसे जोड़कर देखेंगे ना तो बहुत बेहतर से आप लोग समझ पाएंगे, ये भी याद रखिएगा आप, ठीक है। अपघर्षण, तो इसमें आप देखेंगे इस क्रिया में मार्ग में पड़ने वाली सेलों को पवन के साथ उड़ते हुए रेत या धूल के कण अपरदन यंत्र अथवा रेग माल की तरह कार्य करते हैं और पवन की यह क्रिया पवन के वेग, रेत कणों की मात्रा तथा मार्गवर्ती सेलों की संरचना पर निर्भर करती है। यह कार्य छह फीट की ऊंचाई तक महत्वपूर्ण है। ब्लैक वेल्डर के अनुसार अपघर्षण की क्रिया सेलों की फालिस एवं गर्त और खरोंच सा देखेंगे, आप देखेंगे फलक क्रिया के रूप में होती है। एक आप देखते हैं सन्नी घर्षण, जब पवन के साथ उड़ते हुए धूल अथवा रेत के कण परस्पर टकरा कर छीन हो जाते हैं और सूक्ष्म आकार के हो, हो जाते हैं। अपरदन का कार्य पवन के वेग, धूल व रेत के कणों की मात्रा, शैल संरचना, जलवायु और वनस्पति आवरण पर आदि पर निर्भर करते हैं। और पवन द्वारा निर्मित अपरदन स्थलाकृतियां देख लीजिए, आकृतियां। अपवाहन अपघर्षण क्रिया द्वारा पवन अनेक लघु या गौण या प्रधान आकृतियां बनाती है। अपरदन क्रिया द्वारा सूक्ष्म कणों के उड़ाए जाने के पश्चात बड़े शिलाखंड, कंकड़ पत्थर आदि धरातल पर छूट जाते हैं और कंकड़ पत्थर की पत्थर की ढीली ये सतह अपवाहन कवच कहलाती है। और जब यह सतह अधिक संगठित हो जाती है तो उसे मरु कुट्टी कुट्टीटम कहते हैं, ठीक है। और इसमें आप लोग देखेंगे बहुत सारी आकृतियां, वार्तगर्त या बेसिन, दीपा दीपाभिगिरी, छत्रक शिला, भूस्तंभ, तीपटल शिला, अस्मेक जालक, पुल तथा खिड़की, जीवगैन, यारडांग मुख्य आकृतियां आप लोग देखेंगे पवन के द्वारा बनाई जाती है, यानी कि वायु के द्वारा, हवा के द्वारा। जब पवन द्वारा धरातल की ढीली तथा असंगठित शैलें अपवाहन क्रिया द्वारा उड़ा ले जा, जाती हैं तो छोटे छोटे गर्त जिनका अंतिम सीमा भौमजल स्तर द्वारा निर्धारित होता है बन जाते हैं। इनका आकार तस्तरी नुमा होता है, वातगर्त कहलाते हैं। सहारा, कालाहारी, गोबी, ग्रेट ब्रिटेन के मरुस्थल में ऐसी आकृतियां बहुत सी आपको देखने को मिल जाएंगी। इनमें जल भर जाने से झीलें बन जाती है। अब आप देखिए गड्ढा बन गया, उसमें पानी भर गया तो वो झील बन गई, वह मरुधान बन गए। और जैसे मिस्र के वहारिया खरगा, फराफरा, दाखला, मंगोलिया में पांग क्यांग और संयुक्त राज्य अमेरिका में बिग हालो गर्त मुख्य है। दीपाभिगिरी जर्मन भाषा में इंसेल वर्ग का अर्थ यानी कि द्वीप अथवा द्वीपीय पर्वत से है। और जब मरुस्थल में कठोर शैलों के उभरे हुए ढीले टीले द्वारा द्वीप या पर्वत शिला की कोमल शैल के अपघर्षण के कारण अवशिष्ट मात्र रह जाते हैं। और ग्रेनाइट नीस शैल के गुम्बद तो इनकी आकृति पिरामिड जैसी बन जाती है, इन्हें आप लोग दीपाभिगिरी कहते हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा। आप देखिए पवन के अपघर्षण से बनी स्थलाकृतियां, छत तक शिला या फिर गारा, ये आप लोग देखिए यहाँ टकराई होगी, यहाँ से मिट्टी हटती गई होगी, तो ये आप देखेंगे उसी के द्वारा बन जाती है। देखिए अब जो मुलायम आप देखिए इस तरह से कोई खड़ी हुई होगी चट्टान और बार बार हवा टकरा रही होगी पवन, और आप देखिए जो मुलायम मिट्टी होगी वो यहाँ से हटती जाएगी, हटती जाएगी, और इस तरह की आकृति जो कठोर बस्ती होगी वो खड़ी रह जाती है। ये मेसा आप लोग देख रहे हैं, जीवगैन देख रहे हैं, यार वांग देख रहे हैं, ये सभी भी पवन के द्वारा बनाई गई स्थलाकृतियां हैं। ट्रंग, बरखान, इंसेल वर्ग और लोएस आप लोग देख रहे हैं, पूर्ववर्ती भूमि।
लोएस के मैदान भी सुने हैं। पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां, तो सबसे पहले आप देखेंगे छत्रक शिला, जहां कठोर शैलों के नीचे जब कोमल शैलें लंबवत बिछी होती हैं तो पवन अपघर्षण क्रिया द्वारा धूल के कण शैलों के आधार की कोमल शैल को धीरे धीरे काट देते हैं और ऊपरी कठोर शैल उप छतरी की तरह कोमल शैलों पर स्थित रहती है। मिस्र में इसे गारा कहते हैं। भूस्तंभ या डिमोई सेल ढीली कोमल शैलों पर कठोर और प्रतिरोध शैलें बिछी रहती हैं तो वह नीचे की कोमल शैलों को संरक्षण प्रदान करते हैं। क्या करते हैं? संरक्षण प्रदान करते हैं। इनकी बात हो रही है, देख देखिए, ठीक है, इन आकृतियों की बात हो रही है। अगर आप लोग NCERT के बाद इन किताबों को पढ़ते हैं तो कोई मुझे नहीं लगता है कि कहीं परेशानी होने वाली है। फिर आप देखेंगे जब आसपास की कोल सेलों का अपरदन होता है तथा शीर्ष पर कठोर सेलों पर आवरण शेष रहता है तो कुछ आकृति एक चिमनी अथवा स्तंभ के रूप में दिखाई देती है। इसे आप लोग त्रिपटल शिला कहते हैं और यह रेत द्वारा घिसा गया तीक्ष्ण पार्श्व वाला पत्थर का टुकड़ा है। इनका आकार चतुष्फलक जैसा होता है। जब वेगपूर्ण पवन द्वारा बालू के टीले व कोमल कण हट जाते हैं परंतु कठोर सेल सेलें ज्यों की त्यों रह जाती है, उनके ऊपर मात्र पॉलिश हो जाती है और इससे जालीदार सेल बनती है, तब इसे आप लोग आसमय जालक कहते हैं। और जब जालीदार शिला के आर पार छिद्र हो जाते हैं और विस्तृत होते जाते हैं तो इसे आप लोग पवन खिड़ी, और जब शिला का कटाव आधार तक हो जाता है तब इसे मेहराव जैसी आकृति और शिला की छत पोल की तरह रह जाता है। जीवगैन, इस शब्द का जीवगैन शब्द का प्रयोग जर्मन भाषा में कठोर और प्रतिरोधी सेलों के लिए होता है जो कोमल सेलों पर दबाव के ढक्कन की आकृति की होती है। ऊंचाई आप देखेंगे 30 मीटर होती है और इसकी रचना कोमल एवं कठोर सेलों से होती है। सेलों की दरारों और संधियों संधियों में ओस जमने से रात्रि में कम तापमान के कारण सेलों में प्रसार, दरारों में विस्तार हो जाता है और सेलें संधियों के स्थान पर विघटित होकर छीले छिले पदार्थ पवन द्वारा उड़ाए जाने पर जीवगैन का निर्माण होता है। इसके निर्माण में यांत्रिक अपक्षय तथा वैशेषिक अपरदन की क्रियाएं योग देती हैं और यार डंग का निर्माण जीवगैन के विपरीत कोमल और कठोर सेलों के लंबवत स्तरों ऊपर खांचे लंबी नालियां बन बनने से जो सेल सेल कटकों के ऊपर पवन दिशा के समानांतर होती है। ये भी आप देखिए तीपहल शिला, दुपागरी, ये आप देखिए छत्रक, जीवगैन, बारडंग, ये बारडंग लिविवा, ये अपरदन पवन के अपरदन अपरदनात्मक स्थल रूप है। ठीक है, पवन द्वारा निर्मित अपरदित स्थलाकृतियां वातगर्त, वातगर्त, और इसमें आप देखेंगे और भी आप लोगों को देखने को मिलेंगी इंसेलबर्ग, छत्रक शिला, भूस्तंभ, त्रिपटल शिला, अस्मक जालक, पुल या खिड़की, जिउगैन यारडांग, यारडंग, यार, यारडांग। एक बात आप लोग याद रखिएगा, ये पूछ लेगा आप लोगों से, प्रीलिम्स में हो सकता है पूछ ले आपसे या वनडे एग्जाम में, कि इनमें से कौन पवन के द्वारा बनाई गई आकृति है या नहीं है, तो किसी भी तरह से आप पूछे जा सकते हैं क्वेश्चंस। पवन का परिवहन कार्य, तो पवन का परिवहन कार्य पवन के वेग के कारण अनिश्चित होता है। पवन द्वारा परिवहित पदार्थ, सूक्ष्म पदार्थ पवन के साथ लटक कर चलते हैं और छोटे शैलखंड उछलकर या खिसक कर चलते हैं। इस उत्परिवर्तित अधिक बड़े खंड धरातल पर लुढ़क कर आगे बढ़ते हैं। इस क्रिया को पृष्ठीय सर्पण कहते हैं। अब आप सही पूछते हैं, धूल होगी वो तो पवन के साथ आप देखते हैं कि उड़ के चली जाएगी। फिर जोड़े छोटे छोटे पंख होंगे, छोटे छोटे आप देखेंगे सेल, शैलखंड हैं, वो खिसक कर चलेंगे। क्या करेंगे? खिसक कर चलेंगे। और आप देखें जो बड़े खंड होंगे वो लुढ़क कर चलेंगे। और आपने देखा होगा कि छोटे छोटे पत्थर कई बार लुढ़क के दूर तक चले जाते हैं। ठीक है, पवन द्वारा निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां, उर्मिकाएं, बलुका स्तूप आदि मुख्य हैं। मरुस्थल में पवन के बहने के दिशा में समकोण पर रेतीली सतह पर सागरीय तरंगों को भांति लहरदार चिन्ह उर्मिकाएं कहलाती हैं। अब आप देखिए पवन के द्वारा कुछ उठाया जा रहा है तो कहीं तो छोड़ा जाएगा, कहीं तो रोका जाएगा, तो उसी को निक्षेप कह देते हैं। ठीक है, पवन द्वारा निर्मित निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां, यानी कि पवन के द्वारा जो ले जाया जा रहा है उसे जहां छोड़ी जा रही है उनके उससे भी तो कुछ आकृतियां बनती हैं, तो इसमें उर्मिकाएं देखने को मिलेंगी। बलुका स्तूप या स्तूप समूह, स्तूप उपनिवेश देखने को मिलेंगे, बारखंड देखने को मिलेंगे, बलुका प्रवाह, बलुका कगार, बलुका आवरण आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इसमें बलुका स्तूप की बात करें ना, तो रेत के टी, टीले या टिब्बे बालू के गतिशील ढेर हैं। इनके समूह को स्तूप समूह या स्तूप श्रृंखला कहते हैं और पवन के साथ इनका स्थानांतरण होता है। अब आप देखिए एक जैसे रेत ली जा रही है, दूसरी जगह छोड़ी जा रही है, फिर ली जा रही, फिर छोड़ी जा रही, फिर लीजिए जा रही, फिर छोड़ी जा रही, तो आप देखेंगे बड़े बड़े टीले बन जाते हैं, टापू बन जाते हैं एक तरह से, स्तूप की तरह। तो उन्हीं की बात हो रही है। इनकी रचना क्वार्टजाइट बालू द्वारा होती है। इनके निर्माण के लिए प्रचुर मात्रा में रेत, निरंतर वेग से बहती हुई पवन, पवन प्रवाह के मार्ग में बाधा आदि प्रमुख दशाएं आवश्यक है। और जब अवरोधक शिला के कुछ पूर्व रेत का ढेर एकत्रित हो जाता है तो प्रगामी स्तूप कहलाता है। या आप लोग इस तरह से भी देख लीजिए, यहाँ से पवन उठा रही है, देखिए यहाँ से ले रही है, और यहाँ मान लीजिए कोई पर्वत है या कोई और अवरोधक है, तो यहाँ रोककर वो यहीं छोड़ देगी। क्या कर देगी? पवन जो भी ले रही होगी वो यहीं छोड़ देगी।
और जब सेल के सम्मुख पार्श्व पर निक्षेप होता है और शीर्ष स्तूप जब प्रमुख सेल पर निक्षेप, पुच्छ स्तूप अग्र और शीर्ष के मध्य निक्षेप पवन भंवर शिला के किनारे पार्श्व पार्श्विक और पार्श्विक स्तूप के आगे कई पुच्छ जिन्हें पार्श्ववर्ती स्तूप कहते हैं, निक्षेप से बनते हैं। रेत की मात्रा, धरातलीय बनावट, अवरोधक साधन, पवन की दिशा, तत्वों की स्थिति के अनुसार मरुस्थलीय, सागरीय, नदी तटीय, झील तटीय। आकार के अनुसार देखें तो बरखान, सीप, हैक सीप, बरखान सीप और हैक के अनुसार देखें तो अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ और परवलयिक होते हैं। पवन की दिशा में आप देखेंगे तो पवन की दिशा में उसके समानांतर स्तूप जिनका पवन के सम्मुख ढाल मंद्र और विमुख ढाल तीव्र होती है, अनुदैर्ध्य स्तूप कहलाते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया, लीबिया, सहारा आदि मरुस्थल में मिलते हैं। कुछ विद्वानों का मत है कि इनका निर्माण एक ही दिशा में तीव्र वेग से चलने वाली पवनों द्वारा, आड़ी पवनों द्वारा होता है। इन्हें आप सीप भी कहते हैं। अनुप्रस्थ स्तूप का निर्माण पिछलित पवन की दिशा में समकोण पर होता है। यह मरुस्थल की सीमा अथवा सागरीय तटों पर बनते हैं। इनका पवनमुख ढाल मंद एवं विमुख ढाल तीव्र होता है। कैसा होता है? तीव्र होता है। स्तूपों के प्रकार देख लीजिए। ये आप लोगों को स्क्रीन पर एक चित्र दिखाई दे रहा है। क्या दे रहा है? चित्र ही दिखाई दे रहा है। इसे समझिए आप लोग, और इसे आप लोग समझ रहे होंगे तो जान भी रहे होंगे। क्या कर रहे होंगे? जान भी रहे होंगे। तो ये आप देखेंगे अनुप्रस्थ स्तूप हो गया ए, ठीक है। और ये आप देखेंगे तटीय वातग्रस्त स्तूप हो गया। ये आप लोग देख रहे हैं, ये अनुदैर्ध्य स्तूप कटक हो गया। ये आप देखेंगे बरखान हो गया। ये तटीय वातग्रस्त क्या, ये बरखान हो गया। ये आप देखें सीप हो गया, क्या ये सीप हो गया। और ये आप देखें परवलयिक, परवलयिक बात वातग्रस्त स्तूप हो गया। ये परवलयिक स्तूप हेयर, हेयर पिन हो गया, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। यही अगर हम लोग बरखान की बात करें तो अनुप्रस्थ स्तूपों का ही रूप है। ये आद्य चंद्रकार या चापाकार होते हैं। ये पवन के अनुप्रस्थ दिशा में समकोण पर बनते हैं और इनका पवनमुख ढाल उत्तल तथा विमुख अवतल सिरे नुकीले सींग मुक्त होते हैं। यदि अपर्याप्त रेत होते हैं तो बरखान छोटे और बिखरे हुए अन्यथा समूह अथवा श्रृंखला के रूप में मिलते हैं आपको। वतुका बलुका प्रवाह, तो ये यह लंबाकार तीव्र शिखर वाली निर्मित श्रेणियां हैं जो स्थलाकृति बाधा के सहारे पवन की दिशा में आगे बढ़ती है। बलुका का आकार, ये लंबाकार बलुका श्रेणियों की अपेक्षा अधिक विस्तृत चपटे शिखर वाली पहाड़ियों जो पवन दिशा में के समानांतर विस्तृत होती है। बलुका आवरण, तो इसमें आप देखेंगे कि बल्का आवरण में समतल आकार विहीन एवं स्तूप रहित बालू के विस्तृत क्षेत्र, लोएस, ये पवन द्वारा उड़ाए गए धूल के कणों से निक्षेप से निर्मित स्थल स्वरूप होते हैं और इनका नामकरण फ्रांस के अल्सास प्रांत में लोएस गांव में निर्मित आकृति के आधार पर है। और री रिच यो फैन ने सबसे पहले उत्तरी पश्चिमी चीन में इनका अध्ययन किया था। यह सूक्ष्म कण छिद्र युक्त एवं मुलायम होते हैं और इनमें सिल्ट, मिट्टी का बालू की मात्रा अधिक होती है। क्वार्टजाइट, फेल्सफार, अभ्रक, कैल्साइट मिलते हैं। रंग पीला होता है। निक्षेप मरुस्थल में एओलियन लियन अथवा हिमनद में ग्लेशियल कहलाते हैं। इनका अतिरिक्त उत्खान भूमि, मरुबेसिन या वोल्सन, पिलाया, पेडमिंट, वहादा आदि अन्य स्थलाकृतियां हैं जो निक्षेप द्वारा बनती हैं। ठीक है, चलिए तो ये भी हो गया आपका पवनों के द्वारा। अब आप देखेंगे कि सागरीय जल का भी कुछ काम रहता है। मरीन वाटर भी अपरदन का काम करता है। तो अपरदन के साधन में सागरीय जल, जिनमें जल तरंग हो गई, धाराएं हो गई, ज्वार भाटे आते हैं, जो सुनामी जाती हैं, ये भी अपरदन के रूप में काम करती हैं। और इसमें अगर आप लोग देखें ना तो आप देखेंगे कि तमाम आकृतियां भी इनसे भी आप लोगों को दिखाई देती हैं। और इन गतिशील साधनों का प्रभाव तटवर्ती भागों में स्पष्ट रूप से पड़ता है। जो सागर के तट होते हैं ना, उनकी बात हो रही है। सागरीय तरंगें अपरदन के मुख्य कारक हैं। इनमें इनके द्वारा तटवर्ती भूमि का अपरदन, अपघर्षण, इसमें कंकड़ पत्थर, बालू आदि से तरंगें तट पर लगातार प्रहार करती हैं और किनारे के अतिरिक्त तली का भी अपरदन करती हैं। और संरक्षण में चूना पत्थर, खड़िया, डोलोमाइट, जिप्सम आदि शैलों वाले तटीय भागों में तरंगों द्वारा घुलन क्रिया भी महत्वपूर्ण है। अब आप देखिए यहाँ महासागर भरा हुआ है, यहाँ से आप देखते हैं जो लहरें आती हैं, यहाँ जो तट हैं उनसे टकराती हैं, तो उन्हीं की बात हो रही है। जब आंध्र आधा आधा प्रवाह, अंडरफ्लो तथा तरंगिकाएं के साथ तट से अपरदित पदार्थ समुद्र में पहुंचता है और तरंगों के साथ प्रवाहित होकर कंकड़ पत्थर आदि को चूर्ण कर देता है तो सन्निघर्षण कहलाता है। इसके अतिरिक्त जलीय दबाव, दाब की क्रिया और जलगति क्रिया द्वारा भी सागर भाग में अपरदन होता है। और सागरी जल में आप देखें जल तरंग, धाराएं, ज्वार भाटा, सुनामी आपको देखने को मिलेगी। सागरी जल द्वारा अपरदित विधियां तो अपघर्षण, संक्षारण, सन्निघर्षण, जलगति क्रिया देखने को मिलेगी। और तट पर अपरदन प्रभाव तरंग शक्ति, शैल संरचना, ज्वारीय प्रभाव, तटाकृति आदि से पड़ता है।
और इसमें आप देखेंगे अपरदनात्मक स्थलाकृतियां, तो सागरीय मृगु, खाड़ी एवं सा, सागरोन्मुख कगार क्रम, लघु निवेशिका, सागरीय कंदरा, घर्षित वेदिका, तरंग घर्षित वेदिका और अपतटीय सोपान मुख्य आकृतियां हैं। और सागरीय भृगु का निर्माण तटीय भागों में कोमल तलछटी और लंबवत स्तरों वाली शैलों पर होता है और विशेषकर ढालू तटीय भागों में फेनिल तरंगों के शैलों के आधार पर लगातार प्रकाशित खांच का खांच का दाता बन जाता है। और मृगु का शेष भाग आप देखें सागर की ओर लटका रह जाता है। और जब खांच खांचा स्थल की ओर अधिक विस्तृत होता है तो लटकती हुई भृगु का निर्माण होता है और संपूर्ण आधार नष्ट होने पर भृगु का शेष भाग कटकर अलग हो जाता है और सागर की ओर खड़े ढाल वाले भृगु का निर्माण शीघ्रता से होता है। जब तटीय भाग में शैलों के शीघ्र अपरदन से कठोर शैल स्तर कगार के रूप में शेष रहते हैं और कोमल शैलों के स्थान पर खाड़ियां बनती है तो इन्हें खाड़ी और सागरोन्मुख कगार क्रम कहते हैं। और जब तट के समानांतर कठोर और कोमल शैलों की परतों की संधि संधियों में तरंगों का जल प्रविष्ट होकर पीछे की कोमल शैलों को अपरदन द्वारा खोखला कर देता है और कोमल शैलों के स्थान पर निर्मित अंडाकार आकृति को लघु निवेशिका कहते हैं। और जब संधियों में वायु वेग के थेपड़े थेपड़े से तरंगे कोमल शैलों अपरदन करके एक बात वात छिद्र का निर्माण करके उसे अधिक विकसित करते रहते हैं। जो कंदरा, जब कंदरा की छत का कुछ भाग टूट जाता है तो सक्रिय व छोटी खाड़ी जिसे आप लोग जियो बनाते हैं, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि जब समुद्र के भीतर प्रविष्ट शैल के आर पार छिद्र होने पर एक विशाल द्वार जिसे मेहराव कहते हैं, जब मेहराव की छत टूट जाती है तो दीवार स्तंभ के रूप में रह जाती है, तो इसे स्टेक या स्करी कहते हैं। और सागरीय जल द्वारा अपरदित स्थल आकृतियां अगर आप देखें तो सागरीय मृग हो गई, खाड़ी, सागरोन्मुख कगार क्रम, लघु निवेशिकाएं, सागरीय कंदराएं, तरंग घर्षित वेदिका, अपतटीय सोपान आपको देखने को मिलेगा। यहाँ आप देखिए कुछ आकृतियां आप लोगों को दिखाई भी दे रही होंगी, क्या दिखाई दे रही होंगी, दिखाई भी दे रही होंगी। इसमें आप देखिए लघु वेदिकाएं ये आपको दिखाई दे रही, अंडाकार कटान ये आप देखेंगे सागरीय जल के कारण ही होता है। ये स्टैक आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा बीच में, ठीक है। और ये आप देखेंगे कि उच्च ज्वार भेगू आपको निम्न ज्वार नीचे दिखाई दे रहा होगा। इसमें खाड़ी मेहराव, स्टैक, गुफा आप लोगों को दिखाई देता है। तो ये भी आपको ये सागरी जल अपरनाथ अपरदनात्मक स्थल रूप है, उन्हीं के द्वारा बनाए हुए रूप है। और कुछ आकृति आपकी ये भी है, इन्हें भी देख लीजिए।
इसमें आप देखेंगे कि ये आप देखिए, ये तट हो गया, ये किनारा हो गया, अब तटीय क्षेत्र हो गया, समुद्री भृगु हो गया, ये आप देखेंगे कि मूल धरातल हो गया, ये आप देखेंगे कि आपका खांच पुलिन हो गया, तरंग कर वेदिकाएं हो गई ये, और उच्च ज्वार तल हो गया, तरंग निर्मित वेदिकाएं हो गई, निम्न ज्वार तल हो गया ये, और समुद्री गुफाएं, मेहराब, स्टैक, उच्च ज्वार तल, निम्न ज्वार तल नीचे देखने को मिल रहा है। जब तट पर तरंगों के टकराव के कारण लटकती हुई भृगु या सागरीय मृगु भृगु पीछे की ओर हटती जाती है तो भृगु के सामना सामने जल के भीतर एक चबूतरा बन जाता है। इसे तरंग घर्षित मैदान या वेदिका कहते हैं। जब उथले सागर तट पर लहरों द्वारा समानांतर अपरदन की क्रिया से पीढ़ी की आकृति उत्पन्न होती है तो अपतटीय मैदान का निर्माण होता है। फिर आप देखें सागरीय परिवहन कार्य, तो सागर में तरंगों द्वारा मलबे का परिवहन कभी स्थल की ओर तो कभी सागर की ओर होता है, और कभी तट के समानांतर तो कभी गहरे व खुले समुद्र की ओर यह परिवहन होता है। अब तटीय वाह्य परिवहन, इसमें आप देखेंगे जब तट पर लहरों के सीधे प्रहार से पदार्थ समुद्र में दूर तक परिवर्तित होता है तब परिवहन पदार्थ तिरछी लहरों द्वारा दूर तक समुद्र में नहीं पहुंच पाता है, तो बेला बेला चली बाह्य अथवा परिवहन कहलाता है। फिर आप देखें कि सागर द्वारा निक्षेपात्मक स्थलाकृति है, तरंगों द्वारा अपरदित पदार्थ तट के सहारे अथवा तट से दूर तर, तूफानी तरंगों और वेला बेलांचली धाराएं द्वारा बड़े पैमाने पर निक्षेप होता है। पुलिन, कास पुलिन, रोधिका, अपतट रोधिका, स्पिट, हुक लूप, संयोजक रोधिका, खाड़ी रोधिका, उभयाग्र रोधिका आदि आकृतियां बनती हैं। फिर आप देखें पुलिन, तो सागर तट के सहारे प्रवाह प्रवाह सेल या मलबे से निर्मित स्थल है। जब पुलिन के सा, सागर तटों के भागों में रेत, गोलाश्म, बजरी आदि का निक्षेप पतले कटक के रूप में होता है तो कास्प पुलिन कहलाती है। जब ये सागर की ओर नि, निकले होते हैं तो कवच पुलिन कहलाते हैं। रोधिका तरंगों धाराओं द्वारा निर्मित कटक है ये, जो तरंग घर्षित वेदिका पर तट के निकट या दूर तक के संलग्न या समानांतर रूप में होते हैं। जब रोधिका का निर्माण तट से दूर उनकी समानांतर दीवार के रूप में होता है तब यह अपतट रोधिका कहलाती है। और रोधिकाओं और पुलिन के मध्य उथली लेगून स्थित होती है। जब मलबे का निक्षेप सागर की ओर ज्या के रूप में निकले निकलने पर यह आकृति स्पिट कहलाती है। इसका एक भाग स्थल से संलग्न, दूसरा सागर की ओर स्थित रहता है। जब स्पिट का सागर की ओर निकला भाग तट की ओर मुड़ जाता है और अंकुश आकार का आप देखेंगे कि हो जाता है तो अंकुश कहलाता है, हॉक्स कहलाता है। और स्पिट पर स्पिट जब तट की ओर मुड़ जाता है और फंदे जैसी आकृति बना लेता है तो लूप कहलाता है। जब द्वीप के चारों ओर स्पिट का विकास होता है तो लूप रोधिका कहलाती है। और जब रोधिका विस्तृत होकर दो द्वीपों या मुख्य मुख से द्वीप के को जोड़ देती है तो यह संयोजक रोधिका या संयोजी भीति या टम्बोलो भी कहते हैं। वास्तव में टम्बोला तट तथा द्वीप के मध्य या दो स्थल खंडों के मध्य पुल का कार्य करता है और खाड़ी के सहारे रोधिका का विस्तार खाड़ी के दोनों सिरों को मिलाते हुए किया जाता है। तो उनके पीछे व तट के मध्य उथला लेगून खाड़ी रोधिका कहलाती है और दो संलग्न भित्तियां भित्तियों रोधिकाओं के परस्पर मिलने पर उभ उभयाग रोधिका कहलाती है। इसे आप लोग डंग नेस भी कहते हैं। और सागरीय जल द्वारा निक्षेपात्मक स्थलाकृतियां पोलेन हो गई, कास्प पोलेन हो गई, रोधिका बांध, अपतट रोधिका, उथली लेगून या स्पिट या हुक, लूप रोधिका या फिर श्वेतक रोधिका, टम्बोलो खाड़ी रोधिका, उभयाग रोधिका आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इस तरह से आप देखेंगे कि अपरदन के जो कारक हैं इनकी कहानी भी हम लोगों ने देख ली है। अगली क्लास में हम लोग पढ़ेंगे मौसम और जलवायु के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ एक बात फिर से कह रहा हूँ कि आप लोग NCERT किताबों को जरूर पढ़ लीजिए। कक्षा छठवीं से लेकर बारहवीं तक की आप लोग सब सभी किताबें आप लोग जरूर पढ़िएगा। उन किताबों से आपका बेस मजबूत होगा और आगे जो स्पेशल बुक्स आप लोग पढ़ेंगे ना तो बहुत बेहतर तरीके से आप लोगों को समझ में भी आएंगी। अब आप देखिए जिनने जिन लोगों ने NCERT पढ़ी होगी उन्हें इस किताब को पढ़ने में समझने में कोई परेशानी नहीं होगी हुई होगी। तो ये काम आप लोग जरूर करिएगा। और बाकी आपकी कोई समस्या हो, सुझाव हो मेरे लिए तो आप लोग ज़रूर बता सकते हैं। सवाल हो आप लोगों के तो वो भी नीचे आप लोग भेज सकते हैं, ठीक है।